ब्रह्मा जी के दरवार में एक पश्व ने जाकर शिकायत किये है। ब्रह्मा जी आप जब देखो तो मनुस्वे को ही महत्वर देते रहते हों Конечно क्या सिस्ता है इस मनुस्वे में। और इस मनुस ने हम पश्वों के साथ जितने अत्याचार किये किसी ने नहीं किये कैसे उन्हों ने कहा कि देखो आपने घोड़े की पीट पर एक आदमी की सीट बनाई ब्रह्मा जी की बनाई हुई है कि एक आदमी घोड़े पर बैठे उर जाए और इस बेइमान आदमी ने तांगा बनाया बनाया कि ने जबता बारा बिठाए छह साथ तो यहीं बिठा लिए पांचे बज़े उन्हें से का कि पुलिस टोकी को उधर चलो उधर बिठाए एक आदमी की सीट और इतने बिठाए दूसरा भेड के सरीर पर जो बाल उगाए गए वो इसलिए ताकि यह सर्दी से बचे सुरक्षित रहे आदमी ने भेड को मूड दिया अपने स्वेटर मफलर कोट बनाए बिचारी भेड सर्दी भर ठिटूरती रही रही अज़ और दे को बकरी बोली बेहन तेरे तो बाल ही मूडे यह आदमी मुझको ही मूड के खा गया क्या हो गया है हम लोगों गुजरत देख गया हो मांसा हरी पशुक कभी गास नहीं खा सकता उसके दातों की बनाव शेर कितने ही दिन का भूका हो गास नहीं खा सकता और गास खाने वाला पशुक कभी मांस नहीं खा सकता उसके दातों की बनाव टुस्तर है एक आदमी ऐसा है चाहे जो खिला ले गास मान से आयसा है तब ब्रमाजी से यह शिकायत की गई है इसके बाद भी आप कहते है बड़े भाग मानुस तन पावा हाथी का तन क्यों नहीं और कुई शरीर क्यों नहीं ब्रमाजी ने कहा कि देखो ऐसा है तुम लोगों की शिकायत तो जाइज है पर हम आदमी को भी बुला लेते हैं तो हम मनुस्ट्यों की और से एक प्रतिनी थी गया ब्रमाजी के यहां और उधर सपस उपक्षू तो ब्रमाजी ने कहा कि भाई आदमी आतो गया है इसकी विसेस्ता इसलिए है कि और लोग टैब है चैब है बोलते हैं लेकर आदमी बोलता है तो बोली बड़ी अच्छे स्वर बड़ा था कोयल सामने आगई जब कोई आदमी सुर में बोलता है तो कि आँ हाँ क्या कोयल की तरह कुकरा रहा है तो ये विसेस्ता पश्वों से उधार ली की नहीं बताओ सुन्दर बोले तो कोयल की तरह है ये बात तुमारी नहीं चले गए तो मन उस्षे बोला कि हम कपड़े अच्छे पहनते हैं तो हिरन ने का तुमारे कपड़ों का रंग उड़ जाता हमारी कपड़े देखो शरीर का चर्म देखो इसको उतार उतार कर तुम अपने कपड़े बनाते हैं अज़े ये ये वी बात नहीं चलेगी नहीं चलेगी हम मकान अच्छे बनाते हैं तो बया पक्षु बोला कि तुम से बढ़िया मकान तो हम बना लेते हैं तो मनुस्य ने कहा कि हम बलवान हों तो शेर दाड मार के सामने आया कि हम से ज़्यादा बलवान नहीं हो सकते हैं मनस्यों में जब कोई बलवान होता है तो कहते हैं क्या शेर की तरह चला रहा है शेर की तरह कभी किसी शेर से किसी ने कहा क्या आदमी की तरह चला रहा है आप सोचो तब ताकत भी शेल की तरह बोली कोयल की तरह अज़े जितनी विसेस्ताइं सब पशूँ की नाक तोते की तरह आँख एरन की तरह आपता हमें लगता है इस आदमी में आदमी का है क्या तो आदमी परेशान हो गया कहने लगा मैं सबसे जदा चाला आक हूँ तो कुवा समने आगा हम से ज़्यादा मूर्क नहीं हो सकते हैं जब कोई मूर्क होते हैं तो कहते हैं आदमी नहीं गदा है चाला की होते हैं तो कहते हैं आदमी नहीं कवा है सार गडाही होते हैं तो कहते हैं आदमी नहीं हंस है बलवान होतो शेर हैं सुन्दर बोले तो कोयल कीतर है नाग तोते की तरहे नेत हिरन की तरहे ब्रह्मा जी ने का इनमें तुम्हारी पश्वों से कोई जीत नहीं थिर ब्रह्मा जी एक्यों कहा गया बड़े भागमानुस्तन पावा ब्रह्मा जी ने का इसलिए ही क्योंकि इसे जो सरीर मिला है साधन धाम मोक्ष कर द्वारा पाहिन जही परलोक सवारा पाहिन जही परलोक सवारा परलोक सवारा यह मनुष्य शरीर जो इसे मिला है यह इसके सचमुच सौभाग्य का सूचक है क्योंकि यह साधन का धाम है इस सरीर को पाकर साधना की जा सकती है आराधना की जा सकती है भजन किया जा सकता है और मोक्ष का दर्वाजा है